अगर आपका सर्विस ओवरलैपिंग का इशू है तो उसको हम कैसे क्लियर करेंगे, उसे हम कैसे रिमूव कराएंगे, उसके बारे में आज हम बात करेंगे। और जिनको अगर सर्विस ओवरलैपिंग के बारे में नहीं पता तो मैं आपको बता दूं कि जब आप किसी एक कंपनी में जॉब कर रहे होते हो एंड दूसरी कंपनी में जाते हो तो क्या होता है कि फॉर सपोज आपका लास्ट वर्किंग डे बीस तारीख हो गई किसी भी मंथ को आपकी करंट कंपनी में एंड बीस तारीख की ज्वाइनिंग हो गई या अठारह उन्नीस की ज्वाइनिंग हो गई आपकी नेक्स्ट कंपनी में, तो आपको दो जगह से epf वहाँ पे मिल मिल गया होता है, आपके वो epf डिटेल में शो कर रहा होता, उसको हम बोलते हैं सर्विस ओवरलैपिंग। तो उसको हम कैसे सही करेंगे फटाफट हम सीखते हैं। तो बेसिकली इसके लिए आपको एक कंपोजिट फॉर्म भरना पड़ता है जो कि फॉर्म टेन होता है एंड फॉर्म नाइनटीन होता है। फॉर्म टेन सी एंड फॉर्म नाइनटीन होता है जो कि आपको फिल करके E P F O office में सबमिट करना होता है विद ऑल अदर डॉक्यूमेंट्स। आपका पैन कार्ड वगैरह हो गया, आपका एक डिक्लेरेशन फॉर्म हो गया कि सर्विस ओवरलैपिंग क्यों थी, तो ये दो तीन डॉक्यूमेंट्स आपको फिल करके ई पी एफ ओ के ऑफिस में जाके सबमिट करना है। एंड दूसरा जो वे है वो क्या है कि अगर आपकी आ, आपका जो करंट ऑर्गेनाइजेशन है, अगर आप उसके टच में हो तो वहाँ पे भी जाके आप उनको ईमेल करके या उनसे ओवर कॉल बात करके आप वहाँ से उनकी जो pf हिस्ट्री होती है जहाँ पे वो अपलोड करते हैं, आप वहाँ से भी रिक्वेस्ट डाल सकते हो कि आपने मेरा pf इनकरेक्ट डाला है, प्लीज़ आप इसको अपडेट करो। या फिर आप नेक्स्ट कंपनी में भी pf प्रॉपर अपडेट करा सकते हो। तो मतलब आपके पास यहाँ पे दो ऑप्शन है, या तो आप एम्प्लॉयर से करा लो या ईपीएफओ के ऑफिस से करा लो, जहाँ पे इनके गवर्नमेंटेड ऑफिसर्स बैठते हैं वहाँ से भी आप करा सकते हो। नहीं तो आप करंट एम्प्लॉयर से भी अपना ईपीएफओ का भी प्रॉपर करवा सकते हो, सर्विस ओवरलैपिंग हटवा सकते हो। तो आप चाहो तो जिस कंपनी में आप करंट वर्किंग हो आप वहाँ से भी ओवरलैपिंग हटवा सकते हो। बट प्रीवियस कंपनी का होता है वो जानकर करते नहीं है, आप इतना याद रखना। आपको बहुत मेहनत करनी पड़ेगी, बहुत उनसे कम्युनिकेशन करना पड़ेगा, बहुत ज़्यादा फॉलोअप लेना पड़ेगा, उसके बाद ही आपका सर्विस ओवरलैपिंग हटेगा। तो ये आ, दो तरीके हैं, होपफुली आप समझ गए हो। अगर आप Hardware Networking इंटरव्यूज़ वगैरह की तैयारी कर रहे हो तो नीचे मैंने लिंक दिया हुआ है, आप उस पर जाके चेकआउट कर सकते हो। वहाँ पे आपको Questions मिल जाएंगे नाइन्टी नाइन्टी फाइव परसेंट जो आपको इंटरव्यू में वही पूछे जाएंगे, और मेरा बेस्ट रिज्यूमे मिल जाएगा जहाँ पे आपको सारा का सारा डिटेल मिल जाएगा कि आप एग्जैक्टली रिज्यूमे बनाओ कैसे, क्या क्या उसमें डिस्क्रिप्शन में डालना है, आपकी की रिस्पॉन्सिबिलिटी एरिया आपको क्या दिखानी, सारा कुछ आपको उसमें मिल जाएगा। तो आप चाहो तो भी चेकआउट कर सकते हो। मेरा नाम है शुभम, मैं मिलता हूँ अपने नेक्स्ट video में। Till then have a great moment and don't forget to like share subscribe. Thank you so much for coming here.